हेलो एवरीवन मैं हूँ doctor Malvika Dahuja from PIYUSHIKA mental health guide. Welcome back to our YouTube channel. आज हम बात करते हैं नॉर्मल थॉट प्रोसेस के बारे में। अक्सर आमतौर पे जब हम लोग से मिल, हम मैं लोगों से मिलती हूँ या कोई मेरे क्लिनिक में पेशेंट के तौर बतौर आते हैं, वो कहते हैं कि जी हम कुछ सोचते नहीं हैं पर फिर भी हमें स्ट्रेस हो जाता है। ये कहना बिल्कुल ही गलत होगा जी। हम आपको इसका बेसिस बताते हैं। जैसे हमारी बॉडी में बहुत सारी क्रियाएँ अपने आप होती हैं जिनको हम अपने आप कंट्रोल या नियंत्रण में नहीं लाते हैं, वैसे ही हमारे ब्रेन की कुछ नॉर्मल गतिविधियाँ होती हैं। जैसे हमारे हार्ट का धड़कना, हमारे लंग्स का से साँसें लेना एक नॉर्मल प्रोसेस है, वो हमारे चाहने या ना चाहने से नहीं चलती हैं, ये क्रियाएँ अपने आप ही चलती रहती हैं, उन पे हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। कुछ लोग योग प्रैक्टिस से ज़रूर एक डेढ़ मिनट तक अपनी सांसों को, अपनी धड़कनों को रोक कर कंट्रोल कर सकते हैं, पर उस पर कंप्लीट कंट्रोल, कंप्लीट नियंत्रण कोई भी नहीं कर सकता है। वैसे ही हमारे ब्रेन का नॉर्मल काम, नॉर्मल फंक्शन सोचने का है। सोते, जागते, चलते फिरते कुछ भी कर रहे हैं जब हम करते हैं, जब हम, हमारा दिमाग कुछ ना कुछ ज़रूर सोचता है। तो ऐसा कहना बिल्कुल गलत होगा जी हम कुछ नहीं सोच रहे थे फिर भी हमें स्ट्रेस की फीलिंग आने लगी, हमें तनाव होने लगा। हमारे दिमाग में जो भी थॉट्स आते हैं वो नेचुरल हैं, हमें उन्हें ज्यों का त्यों अपनाना चाहिए, पर हाँ उनको कैसे रेगुलेट करना है ये आना ज़रूरी है कि जो भी बातें दिमाग में आ रही हैं उनकी हमारी वास्तविक लाइफ में, ज़िंदगी में कितना इम्पोर्टेंस है, कितनी प्रायोरिटी है उस बात की हमारी करंट लाइफ में, उस पर हमें ध्यान ज़रूर देना चाहिए और तभी उस चीज़ को फेस और टैकल करना चाहिए। तभी अनवांटेड थॉट्स हमें स्ट्रेसफुल नहीं लगेंगे और जो हमारे थॉट्स ज़रूरी या इम्पोर्टेंट होंगे हमारे लाइफ के करंट सिचुएशन से रिलेटेड, हम उन पे फोकस करके उस चैलेंज को रेडिली एक्सेप्ट करके हम उस पर काम कर पाएँगे बेटर। सिर्फ यही एक टिप रहेगी हम मेरी आप लोगों से कि इस चीज़ पे गौर करें और कभी भी किसी भी पेशेंट को जिसको तनाव है या स्ट्रेस है, कभी भी ये काउंसलिंग या ये राय मत दीजिए, ये एडवाइस कभी मत दीजिए कि तुम सोचना बंद कर दो, क्योंकि ये होना इम्पॉसिबल है। हाँ, एक फ़िल्टर करना ज़रूर शुरू कर दो अपने थॉट्स पे, क्या ये थॉट तुम्हारी अपनी लाइफ पे, अपनी करंट लाइफ के लिए में इम्पोर्टेंट है या नहीं। अपनी पास्ट के स्ट्रेसेस में या आने वाले फ्यूचर में कि एप्रीहेंशंस में ना रहें। आप अपनी करंट लाइफ की स्ट्रेसेस को, सिचुएशंस को तभी बेटर टैकल कर पाएँगे। Thank you. I hope you like this video. Kindly like and share this video and subscribe to our YouTube channel PIYUSHIKA, a mental health guide. Thank you.